Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 14 सितंबर 2024 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs होंगी और स्टैटिक जीके होंगी वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर का महत्वपूर्ण सेशन। दोस्तों पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया है 11 सितंबर को। राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय वन शहीद दिवस। दोस्तों राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 1 से 7 सितंबर, विश्व नारियल दिवस 2 सितंबर, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस 5 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस 5 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस 7 सितंबर को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस 7 सितंबर, विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 सितंबर को मनाया जाता है विश्व साक्षरता दिवस। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच अल नजाह सैन्य अभ्यास का आयोजन होता है? भारत और किस देश के बीच अल नजाह सैन्य अभ्यास का आयोजन होता है? तो भारत और ओमान के बीच। दोस्तों भारत और ओमान के बीच अल नजाह सैन्य अभ्यास का आयोजन होता है। देखो दोस्तों इस बार जो हो रहा है यह अल नजाह सैन्य अभ्यास का पांचवा संस्करण है, जो ओमान के सलालाह में रबरकूट प्रशिक्षण क्षेत्र में हो रहा है। चौथा संस्करण जो हुआ था ये राजस्थान के महाजन फायरिंग रेंज में हुआ था। अब ओमान की राजधानी क्या है? तो मस्कट है। ओमान की करेंसी क्या है? ओमानी रियाल है ओमान की करेंसी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने रंगीन मछली ऐप लॉन्च किया है? हाल ही में किसने रंगीन मछली ऐप लॉन्च किया है? तो राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने रंगीन मछली ऐप लॉन्च किया है। अब देखो दोस्तों राजीव रंजन सिंह के पास कौन सा मंत्रालय है? तो मत्स्य पालन मंत्रालय जो है ये राजीव रंजन सिंह के पास है। अब देखो दोस्तों जो भी महत्वपूर्ण मंत्रालय है वो भी देख लेते हैं। तो रा-, राजनाथ सिंह के पास कौन सा मंत्रालय है? रक्षा मंत्रालय है। महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? अन्नपूर्णा देवी। कोयला मंत्री और खान मंत्री कौन है? जी किशन रेड्डी हैं। गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री कौन है? अमित शाह हैं। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं नितिन जयराम गडकरी। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री और रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो जेपी नड्डा हैं दोस्तों। कृषि और किसान कल्याण मंत्री और ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन। विदेश मंत्री कौन है? डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। आवास और शहरी मामलों के मंत्री और बिजली मंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर।
भारी उद्योग मंत्री और इस्पात मंत्री कौन है? एच डी कुमारस्वामी। वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? तो पीयूष गोयल है वाणिज्य और उद्योग मंत्री। शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री कौन है? जीतन राम मांझी। पंचायती राज्य मंत्री तथा मत्स्य पालन और पशुपालन डेयरी मंत्री कौन है? राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह। दोस्तों बंदरगाह, जहाजरानी एवं जलमार्ग मंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं दोस्तों। नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? किंजरप्पू राम मोहन नायडू। उपभोक्ता मामलों के मंत्री, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री तथा नवीन और नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? प्रहलाद जोशी। जनजाति मामलों के मंत्री कौन है? जुअल ओराव। वस्त्र मंत्री कौन है? तो गिरिराज सिंह हैं दोस्तों वस्त्र मंत्री। रेल मंत्री कौन है? सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? तो अश्विनी वैष्णव है। संचार मंत्री और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य एम सिंधिया। पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव। संस्कृति मंत्री और पर्यटन मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। संसदीय कार्य मंत्री दोस्तों कौन सा? तो संसदीय कार्य मंत्री, संसदीय कार्य मंत्री और अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? तो किरण रिजिजू के पास है संसदीय कार्य मंत्री और अल्पसंख्यक कार्य मंत्री मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। दोस्तों अब देखो आगे बढ़ते हैं हम, आगे कौन कौन सा मंत्रालय महत्वपूर्ण है? देखो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी। श्रम और रोजगार मंत्री और युवा मामलों के मंत्री और खेल मंत्री कौन है? डॉक्टर मनसुख मंडाविया। खाद्य प्रसंस्करण और उद्योग मंत्री कौन है? चिराग पासवान। और जल शक्ति मंत्री कौन है? तो सी आर पाटिल हैं दोस्तों जल शक्ति मंत्री। अगला प्रश्न है, आर रविंद्र को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो आइसलैंड में आर रविंद्र को भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। आइसलैंड की राजधानी क्या है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के स्कूल ने तिरसठवां सुब्रोतो कप जूनियर बॉयज खिताब जीता है? किस राज्य के स्कूल ने तिरसठवां सुब्रोतो कप जूनियर बॉयज खिताब जीता है? तो मणिपुर के स्कूल ने दोस्तों, मणिपुर के टीजी इंग्लिश स्कूल ने मेघालय के Mingken Christian higher secondary school को हरा करके सुब्रोतो कप जूनियर बॉयज का खिताब जीता है। अब मणिपुर दोस्तों, तो मणिपुर में कौन कौन सा नेशनल पार्क है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। दोस्तों अब देखो सुब्रोतो कप का संबंध है फुटबॉल से, तो फुटबॉल से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो सभी हम इसमें कवर करेंगे। देखो फुटबॉल की शुरुआत जो हुई थी वो इंग्लैंड में हुई थी। फुटबॉल का पहला क्लब का नाम है शेफील्ड फुटबॉल क्लब, जिसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सत्तावन में।
शेफील्ड फुटबॉल क्लब की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में हुई थी। भारत का पहला क्लब का नाम है डलहौजी क्लब। देखो, फुटबॉल की सर्वोच्च संस्था का नाम है फीफा। फीफा का फुल फॉर्म है federation international de football association, जिसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में है और फीफा की स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी। फीफा के प्रेसिडेंट कौन है? तो ज्ञानी इन्फेंटिनो है दोस्तों। अच्छा, प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप जो हुआ था ये 1930 में हुआ था। प्रथम क्रिकेट वर्ल्ड कप अगर पूछूं तो 1975 में हुआ था, लेकिन प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप जो हुआ था ये कब हुआ था? 1930 में हुआ था। कहाँ हुआ था? उरुग्वे में हुआ था। और विजेता कौन था? उरुग्वे। और उप विजेता कौन था? तो अर्जेंटीना था। ब्रिटिशों के द्वारा भारत में फुटबॉल की शुरुआत कब हुई थी? तो 1848 में की गई थी। देखो, फीफा वर्ल्ड कप 2022 जो है इसका आयोजन कतर में हुआ था। विजेता कौन था? अर्जेंटीना। और उपविजेता कौन था? तो फ्रांस था। फीफा वर्ल्ड कप 2018 का आयोजन कहाँ हुआ था? रूस में। विजेता कौन था? फ्रांस। और उपविजेता कौन था? क्रोएशिया। फुटबॉल में खिलाड़ी होते हैं ग्यारह। फुटबॉल ग्राउंड की लंबाई जो होती है वो इक्यानवे से 120 मीटर होती है और चौड़ाई जो होती है वो इकतालीस से इक्यानवे मीटर होती है। समय होता है नब्बे मिनट का दोस्तों। दोस्तों अब देखो, फुटबॉल के महत्वपूर्ण स्टेडियम को देख लेते हैं। विवेकानंद युवा भारती स्टेडियम कोलकाता में है, वेम्बले स्टेडियम लंदन में है, ब्रुकलैंड स्टेडियम इंग्लैंड में है और अंबेडकर स्टेडियम दिल्ली में है। फुल बैक, हाफ बैक शब्दावली का प्रयोग फुटबॉल में करते हैं। Striker, centre, penalty kick, free kick, referee tie breaker, hat hand ball शब्दावली का प्रयोग जो करते हैं फुटबॉल में करते हैं। Rovers cup, Durand cup, Santosh trophy, Subroto cup, Ashutosh Mukherjee shield cup, BC Roy cup, Colombo cup और मर्डेका कप का संबंध किस खेल से है? तो फुटबॉल से है। और फुटबॉल जो है ये फ्रांस और ब्राजील का राष्ट्रीय खेल है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, जूडो कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में सोशल मीडिया के उपयोग के लिए न्यूनतम आयु लागू करेगा? मतलब कौन सा देश सोशल मीडिया के उपयोग के लिए न्यूनतम आयु को लागू करने की घोषणा की है? तो ऑस्ट्रेलिया ने दोस्तों यह घोषणा की है। अब ऑस्ट्रेलिया ने की है तो ऑस्ट्रेलिया को बोला जाता है कंगारुओं का देश और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं एंटोनियो अल्बनीस और ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन। जर्मनी के राष्ट्रपति कौन है? फ्रैंक वाल्टर स्टेनमेयर है जर्मनी के राष्ट्रपति दोस्तों।
मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के कुंबराल में, हाल ही में किस राज्य के कुंबराल में मृष्टिका दलदली वन की खोज हुई है? हाल ही में किस राज्य के कुंबराल में मृष्टिका दलदली वन की खोज हुई है? आपको इमेज में दिख रहा होगा, यही है मिस्ट्रिका दलदली जंगल। दोस्तों ये खोजा कहाँ गया है? तो महाराष्ट्र के कुंबराल में खोजा गया है। अब महाराष्ट्र के संबंध में मैंने कई सारे आपको इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बताए हैं, जैसे कि वंध वन बंदरगाह इसका शुभारंभ किया गया है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के प्राचीन, यहाँ प्राचीन कर लेना मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, प्राचीन रत्नागिरी रॉक कला को संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है। महाराष्ट्र के विशालगढ़ किले में वनस्पति की नई प्रजाति सेरोपेगिया शिवराइना की खोज की गई है और ये जो सेरोपेगिया शिवराइना है इसका नाम छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पर रखा गया है। महाराष्ट्र का मान्या चिवारी गांव भारत का पहला सौर्य गांव बना है। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वीवीआई प्रश्न है दोस्तों। यह यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू करने वाला भारत का पहला राज्य महाराष्ट्र बना है। विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा महाराष्ट्र में किया गया। और महाराष्ट्र ने एक गांव एक गांव एक गणपति पहल की शुरुआत जो की है वह किस राज्य ने की है? तो क्या बोलोगे आप? महाराष्ट्र ने की है मेरे प्यारे दोस्तों। अब देखो दोस्तों, महाराष्ट्र के स्टैटिक प्रश्नों को देखते हैं एक बार। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई और मुंबई को बोला गया है सात टापुओं का नगर, भारत का प्रवेश द्वार और भारत का हॉलीवुड और फिल्म नगरी भी मुंबई को ही कहते हैं दोस्तों। मुंबई में है छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? रमेश बैस हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ संभाजी शिंदे। महाराष्ट्र में राज्यसभा उन्नीस है और लोकसभा अड़तालीस है। गुगामल राष्ट्रीय उद्यान, नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान, ताडोबा राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में है दोस्तों। महाराष्ट्र में ही बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान है, सह्याद्री बाघ रिजर्व है, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान है, लोनार वन्य जीव अभ्यारण्य है और दोस्तों गढ़चिरौली वन्य जीव अभ्यारण्य भी महाराष्ट्र में ही है। मुक्ताई भवानी वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर मोइन अली ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं मोइन अली, जिन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से। अच्छा, क्रिकेट में होते हैं ग्यारह खिलाड़ी दोस्तों और दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है ये गुजरात के अहमदाबाद में है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम। अच्छा, अहमदाबाद कौन से रिवर के किनारे है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों आपको यह भी बताना कमेंट बॉक्स में है कि क्रिकेट में कौन-कौन से कप और ट्रॉफी दिए जाते हैं।
मेरे प्यारे दोस्तों, इंग्लैंड की राजधानी क्या है? तो लंदन है। इंग्लैंड को ही बोलते हैं यूके अर्थात यूनाइटेड किंगडम। इंग्लैंड की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। इंग्लैंड के पीएम है कीर स्टार्मर। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन में है। राष्ट्रमंडल अर्थात कॉमनवेल्थ का मुख्यालय लंदन में है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो लंदन में है। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा कितने नर्सों को फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पंद्रह नर्सों को दिया गया है फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दोस्तों। किसके द्वारा दिया गया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दिया गया है। अब देखो, भारत में एक राष्ट्रपति हो, इसका वर्णन जो किया गया है ये अनुच्छेद बावन में किया गया है। संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार अनुच्छेद तिरपन में किया गया है। और अगर आपसे मैं पूछूं कि संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है, तो राष्ट्रपति में निहित होती है। राष्ट्रपति के चुनाव का वर्णन अनुच्छेद चौवन में है। राष्ट्रपति के चुनाव के तरीका का वर्णन अनुच्छेद छप्पन में है। राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है वो अनुच्छेद छप्पन में है। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, राष्ट्रपति के लिए पुनः चुनाव के लिए जो अर्हताएं अर्थात क्वालिफिकेशन है वो अनुच्छेद संतावन में है। राष्ट्रपति चुने जाने के लिए जो योग्यताएं हैं ये अंठावन में है। राष्ट्रपति के कार्यकाल की दशाएं अनुच्छेद 59 में है। राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण शपथ साठ में है। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ में है। राष्ट्रपति को यहाँ पर क्षमादान कर लेना मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, क्षमादान। राष्ट्रपति को क्षमादान करने की शक्ति का वर्णन अनुच्छेद बहत्तर में है। राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति का वर्णन अनुच्छेद एक सौ तेईस में है। अब तक जो सबसे अधिक बार एग्जाम में पूछा गया है उसको एक बार रिवीजन कर लेते हैं अनुच्छेद को। तो राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति का वर्णन अनुच्छेद एक सौ तेईस में है। राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति बहत्तर में है। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना अनुच्छेद इकसठ में है। शपथ का वर्णन दोस्तों साठ में है। ये चार अनुच्छेद दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको याद कर लेना आप। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, हमारा अगला प्रश्न है, शहरी क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सेवाएं देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? शहरी क्षेत्रों के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सेवाएं देने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो मध्य प्रदेश बन गया है। और मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, भोपाल में है भोजताल और भोपाल में ही है राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और राज्यपाल आप बता दो कमेंट बॉक्स में। मध्य प्रदेश में है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान।
माधव राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, कूनो राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना बाघ रिजर्व, पेंच बाघ रिजर्व, पचमढ़ी अभ्यारण्य, गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य, नरसिंहगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। और मध्य प्रदेश में सर्वाधिक टाइगर है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जंगल है दोस्तों। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भोपाल में है। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में है। सोया प्रदेश और टाइगर स्टेट के नाम से जानते हैं किस राज्य को? तो मध्य प्रदेश को जानते हैं दोस्तों। मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, राजस्थान और गुजरात। सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में ही है दोस्तों। और भीमबेटका की गुफा भी कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में। ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण current affairs with static GK. कल मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था कि चिदम्बरम स्टेडियम कहाँ है? चेन्नई में। अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? सात सितंबर को। वैदिक थ्री डी संग्रहालय किस शहर में बनेगा? तो वाराणसी में बनेगा। और वाराणसी जो है ये गंगा नदी के किनारे है। और वाराणसी में ही दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी है। आज का आपका तीन प्रश्न जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? ईरान की मुद्रा क्या है? और ईरान के राष्ट्रपति भी बता दो आप कमेंट बॉक्स में। राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। दोस्तों यह था हमारा आज का महत्वपूर्ण Current Affairs. जानकारी कैसी लगी इसका फीडबैक आप अवश्य कमेंट बॉक्स में देना। और मेरे द्वारा जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं आपसे कमेंट बॉक्स में उसका जवाब आप दोस्तों अवश्य देना। Thank you so much मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।